हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज आप लोगों के लिए बहुत ही प्यारी रीडिंग मैं लेकर आई हूँ। आज की रीडिंग आपको पूरा देखना है क्योंकि यहाँ पर आज हम बात करेंगे आप लोगों के भविष्य के बारे में, आपके भाग्य के बारे में, आपके जीवन के बारे में। यहाँ पर मैंने आज थ्री पिक्चर्स चूज़ की हैं आप लोगों के लिए। आप लोगों के लिए यहाँ पर मैंने सभी ज़ोडिएक साइंस को डिवाइड किया है थ्री पिक्चर्स में। आपको इन तीनों में से जो भी आपका ज़ोडिएक साइन है, आप मून साइन है, आप सन साइन आपका इन तीनों में से कोई भी है, आप उसको चूज़ कर सकते हो। यहाँ पर है एरीज साइन फर्स्ट पिक्चर में, Taurus sign, Gemini sign, Cancer sign और सेकंड पिक्चर में है लियो, वर्गो, लिब्रा और स्कॉर्पियो। थर्ड पिक्चर में है सेजिटेरियस, कैप्रिकॉर्न, एक्वेरियस और पाइसेस। तो हिंदी में भी लिखा है इसे ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो और कोई प्रॉब्लम ना हो। आपकी जो भी राशि है, आपका जो भी ज़ोडिएक साइन है, आप इसे चूज़ कीजिए और उसके बाद हम देखेंगे कि आपका भाग्य क्या है, आपके भाग्य में क्या लिखा है, आपको क्या मिलेगा। यहाँ पर मैंने जो पिक्चर्स आपके लिए इसलिए ली हैं क्योंकि हमने थ्री पाइल्स आगे लिए हैं और थ्री पाइल्स के साथ हम रीडिंग करने वाले हैं। तो हो सकता है ये रीडिंग थोड़ी सी लंबी चली जाए, तो आपको बड़े ध्यान से इसे सुनना है ताकि आप अपने पास्ट की एनर्जीज़ और अपने फ्यूचर की एनर्जीज़ को देख सकें कि आपके लिए क्या होने वाला है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर स्टार्ट करेंगे फर्स्ट पाइल से। जो फर्स्ट पिक्चर आप देख रहे हैं इसमें फोर ज़ोडिएक साइंस हैं। एरीज यानी कि मेष राशि, टॉरस यानी कि वृषभ राशि, जेमिनी साइन यानी कि मिथुन राशि और कैंसर साइन यानी कि कर्क राशि। तो अगर आपका ज़ोडिएक साइन इनमें से कोई भी है तो फर्स्ट पाइल आपका है, आप इसे चुन सकते हो और आपकी रीडिंग को अब हम स्टार्ट करने वाले हैं। यहाँ पर थ्री पाइल्स मैंने आपके लिए लिए हैं और ये जो फर्स्ट पाइल है ये इन्हीं ज़ोडिएक साइंस के लिए है यहाँ पर। तो चलिए रीडिंग को, आपकी रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। फोर साइंस की यहाँ पर बात कर रही हूँ और आपके जीवन का क्या हाल है, क्या आने वाला भाग्य है, आज हम उसकी बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले फर्स्ट पाइल से। फर्स्ट पाइल से जब हम स्टार्ट करेंगे तो देखेंगे कि आपके लिए पहले पास्ट की एनर्जीज़ क्या हैं। यहाँ पर जो क्रॉस आप कार्ड्स देख रहे हैं इन पाइल्स के ऊपर, तो ये जो नीचे के कार्ड्स हैं ये पास्ट एनर्जीज़ हैं और क्रॉस्ड कार्ड्स जो हैं ये आपके फ्यूचर की एनर्जीज़ हैं। तो मैंने इसलिए इनको इसी तरह से रखा है ताकि कन्फ्यूजन नहीं हो। तो चलिए रीडिंग को स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पाइल से। यहाँ पर आपके लिए जो एनर्जीज़ निकल कर आई हैं, पास्ट की एनर्जीज़ जो हैं वो है justice, the fool, the hanged man और फाइव ऑफ कप्स। और इसके बाद जो आपके फ्यूचर की एनर्जीज़ हैं उसमें है टेन ऑफ पेंटिकल्स, एम्प्रेस और किंग ऑफ स्वॉर्ड और इसके साथ साथ है व्हील ऑफ फॉर्च्यून। काफ़ी अच्छी एनर्जीज़ हैं फ्यूचर के लिए, तो आपको कोई वरी की ज़रूरत नहीं है। रीडिंग को स्टार्ट करती हूँ। पास्ट की रीडिंग को सबसे पहले देखते हैं कि कैसी एनर्जीज़ थी।
तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पर फूल कार्ड की, तो ये दिखाता है कि पास्ट में आप बहुत इमेच्योर रहे हैं, आपके फैसले बहुत इमेच्योर रहे हैं, आपने कोई भी डिसीजन जो था वो बहुत अच्छे ढंग से नहीं लिया, आपने अपनी एनर्जीज़ को कभी-कभी गलत तरीके से भी इस्तेमाल किया है। बहुत सारी चीज़ों के साथ आपने बहुत सारे सेक्रीफाइस किए हैं, आपने अपने रिश्तों में बहुत सारे सेक्रीफाइस किए हैं, आपने अपने रिश्तों को अ, समझने के लिए, आपने अपने रिश्तों में बैलेंस करने के लिए, उसको जस्टिस करने के लिए बहुत कुछ किया है, पर यहाँ पर आपने धोखा ही खाया है, ये भी मुझे दिख रहा है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम किसी के लिए कुछ भी कर लें, हम किसी को अपने जीवन का सब कुछ भी दे दें, वो व्यक्ति हमारे साथ धोखा ही करता है। ये धोखा यहाँ पर दिख रहा है। फाइव ऑफ कप्स की एनर्जीज भी यही दिखाई दे रही हैं कि आप इस धोखे से बहुत परेशान हैं, आप बहुत ज़्यादा रिग्रेट कर रहे हैं कि आप इस रिश्ते में क्यों बढ़े, आप इस रिश्ते में क्यों आगे गए। लोग आपकी बातों से आपको इतना ज़्यादा धोखा देते हैं कि कभी-कभी आप ही परेशान हो जाते हो कि लोगों को आप क्यों अच्छे नहीं लगते हो, या वो आपसे क्या चाहते हैं, कितने सेक्रीफाइसेस करवाएंगे, वो आपके जीवन में क्यों आए और क्यों इतने सेक्रीफाइसेस करवा के चले गए, क्यों आपकी लाइफ इस तरह की है, क्यों, क्या कोई कार्मिक बंधन है, क्या कोई परेशानी है। तो ये चीज़ें आपको बहुत परेशान करती हैं, आपको बहुत सारी चीज़ें परेशान करती हैं रिश्तों को लेकर। यहाँ पर देखिए फाइव ऑफ कप्स दिखाता है कि बहुत सारे इमोशनल इम्बैलेंस आपके साथ हुए हैं और आप इससे बहुत दुखी हैं। आप जस्टिस के लिए बहुत भागे हैं, बहुत दौड़े हैं, बहुत सेक्रीफाइस आपने किए हैं, बहुत सारे रिस्क उठाए हैं, पर ये जस्टिस आपके साथ पुराने समय में तो नहीं हुआ, पास्ट में तो नहीं हुआ। इसके लिए आपने बहुत सारी चीज़ों को सेक्रीफाइस किया है, रिश्तों को सेक्रीफाइस किया है, टाइम को सेक्रीफाइस किया है, बहुत सारी एनर्जीज़ को सेक्रीफाइस किया है। पर यहाँ पर मैं एक बात ज़रूर देख रही हूँ कि आपके लिए जो आपके फ्यूचर की एनर्जीज़ हैं वो पास्ट जैसे बिल्कुल भी नहीं हैं। पास्ट में जो भी हुआ आप उसको अब बहुत ज़्यादा ही चेंज करता हुआ देखेंगे, चेंज होता हुआ देखेंगे। व्हील ऑफ फॉर्च्यून कहता है कि आपके कार्मिक जो लेसन्स थे वो आपने सीख लिए हैं, अब आपको आगे बढ़ना है, अब आप उस एनर्जी में नहीं रहेंगे, आपका फ्यूचर बहुत ब्राइट है। पीछे जो भी हुआ, जैसी भी एनर्जीज थी, आप उसे भूलेंगे। अब आपने जितने सेक्रीफाइसेस कर लिए बस कर लिए। अब आपके लिए भाग्य में बहुत कुछ अच्छा लिखा हुआ है। भाग्य जो है वो आपको एक रानी की तरह, एक प्रिंसेस की तरह देखना चाहता है। जैसे आप अगर फीमेल हैं तो फीमेल के लिए मैं बात कर रही हूँ, और अगर आप मेल हैं तो आप किंग लाइक हो जाएंगे। आपकी एनर्जीज ऐसी हैं। यहाँ पर देखिए टेन ऑफ पेंटिकल्स है तो फैमिली के साथ होंगे, आपको अपनी फैमिली का साथ मिलेगा। लव रीडिंग की बात अगर मैं करूँ तो यहाँ पर आपके लिए बहुत अच्छी एनर्जीज़ हैं, आपको ज़रूर आपका प्यार मिलेगा जिसके लिए आप पास्ट में बहुत भागे हैं, जिसके लिए आप पास्ट में इतना ज़्यादा भागे हैं कि आपने सब कुछ दाव पर लगा दिया, जिसके लिए आप इतना ज़्यादा भागे हैं कि आपने किसी भी रिस्क को उठाने से आप चूके नहीं, आपने हर रिस्क उठाया है कि वो शायद आपको मिल जाए। तो ये जो रिलेशन है अब आपके लिए एक सॉलिड रिलेशन होगा। पेंटिकल्स की एनर्जी दिखाती है, अर्थ एलिमेंट है, स्टेबिलिटी है, आपको आपका फ्यूचर जो है वो काफ़ी ब्राइट दिख रहा है। ये आपके लिए आपके करियर को लेकर भी ब्राइट दिखाई दे रहा है क्योंकि करियर भी बहुत अच्छा जाने वाला है। जो कार्मिक लेसन्स आपने सीखे हैं वो आपको कुछ ना कुछ ज़रूर देकर जाएंगे। आपके लिए आपका भविष्य, आपका फ्यूचर बहुत ब्राइट है। आपकी जो थॉट प्रोसेस है वो भी ऐसा हो जाएगा, चेंज हो जाएगा बिल्कुल। आप एक किंग लाइक सोच होगी आपकी, आप बहुत बड़ा सोचेंगे और आप के रूल्स और रेगुलेशंस जो हैं वो देखने वाले होंगे। आपने जो पास्ट में सीखा आप उसे इम्प्लीमेंट करेंगे। आपने जो पास्ट में धोखे खाए हैं उससे आप बहुत समझदार हो जाएंगे। किंग ऑफ स्वॉर्ड दिखाता है कि आप अब हर चीज़ का मुकाबला करने के लिए रेडी हो जाएंगे। फ्यूचर में जो भी चीज़ें आपके साथ होंगी आप उसका बहुत ही अच्छे से मुकाबला करेंगे। आपकी विल पावर बहुत स्ट्रांग होगी। आप अपनी हर कंडीशन में आप बहुत ज़्यादा सुधरे हुए नज़र आएंगे। देखिए, लाइफ में जब हमें कुछ बैड एक्सपीरियंसेस होते हैं तो हमें वो सिखा कर जाते हैं, लेसन्स होते हैं वो हमारे लिए। कभी-कभी ऐसा होता है हम सोचते हैं कि भगवान ने ऐसा क्यों किया, तो वो इसलिए होता है ताकि हम परिपक्व हो जाएं, हम इतने मैच्योर हो जाएं, हम इतने वाइज हो जाएं कि अब हम कोई गलती ना करें। तो यही आपके साथ हुआ है। पास्ट में जो भी लेसन्स आपको मिले हैं वो रिश्तों को लेकर हों, वो आपके करियर को लेकर हों, वो आगे आपके एक्सपीरियंस बन जाएंगे और आप उनसे सीखेंगे और सीख कर आप इतने निखर जाएंगे कि अब कोई गलती नहीं होगी। यहाँ पर आपके लिए जो फ्यूचर के लिए आपके कार्ड्स आए हैं वो बहुत खूबसूरत हैं। द एम्प्रेस की एनर्जी दिखाती है कि एक फुलफिलमेंट है। यहाँ पर आपको टेन ऑफ पेंटिकल्स भी यही दिखाता है और व्हील ऑफ फॉर्चून भी यही दिखाता है कि जीवन का पहिया फिर से घूमेगा और आप जो पाना चाहते हैं वो आप बिल्कुल पाएंगे। आपकी future reading बहुत अच्छी है। तो पास्ट की बातों को तो भूल ही जाना चाहिए। जब पास्ट ख़राब होता है तो उससे निकल जाना चाहिए और बहुत आसानी से आप निकल जाएंगे। आपका फ्यूचर यही दिखा रहा है कि पास्ट से आप कितनी आसानी से निकल जाएंगे ये आपको भी पता नहीं चलेगा। आप इतने मैच्योर हो जाएंगे कि आप अपनी हर चीज़ का मुकाबला करते हुए बहुत आसानी के साथ इन चीज़ों से बाहर निकलते हुए आगे अपने फ्यूचर में मूव करेंगे और ये फ्यूचर आपके लिए ब्राइट है, बहुत ब्राइट लाइट दिख रही है मुझे, बहुत चीज़ें अच्छी दिख रही हैं मुझे। यहाँ पर मेजर कार्ड है जो आपके लिए एम्प्रेस, तो वो दिखाता है कि आपको जो मिलने वाला है वो काफ़ी स्टेबल होगा, काफ़ी बड़ा होगा, काफ़ी अच्छा होगा और काफ़ी आपके लिए स्मूथ एनर्जीज मैं देख पा रही हूँ। जो रोशनी की किरण है वो इतनी खूबसूरत है कि इस उजाले की तरफ आप बढ़ते ही चले जाएंगे। यहाँ पर मैं आपसे जो भी यहाँ पर एरीज साइन है, सेकंड यहाँ पर टॉरस साइन है, थर्ड यहाँ पर जेमिनी साइन है और फोर्थ हमारा साइन है कैंसर साइन। तो आपके लिए आपका फ्यूचर ब्राइट है का मतलब यहाँ पर ये है कि आपको इसे, इस एनर्जी को समझना है, आपको फोकस करना है अपने लक्ष्य की तरफ, आपको आगे बढ़ना है, आपको अब पीछे नहीं देखना, आपको बिल्कुल भी पीछे देखने की ज़रूरत नहीं है। पास्ट एक्सपीरियंसेस जो भी आपने लिए हैं आप उनको बस इकट्ठा करें और एक्सपीरियंस गेन करें और आगे बढ़ते चले जाएं, क्योंकि फ्यूचर जब ब्राइट होता है तब पीछे बिल्कुल नहीं देखना चाहिए और जब आप पीछे देखते हैं तो वो एनर्जीज फिर कहीं ना कहीं आपको ब्लॉक करती हैं। तो ब्लॉकेज बिल्कुल नहीं चाहिए, आपको आगे बढ़ना है, फोकस क्रिएट करना है अपने मन में कि आपको कौन सा लक्ष्य तय करना है, बस उस लक्ष्य की तरफ बढ़ते जाएं और जो भी धोखे आपके साथ हुए, जो भी लोगों ने आपके साथ किया, बस वो आपको भूल जाना है और मूव ऑन करना है। तो ये थी हमारी पाइल नंबर वन की रीडिंग। अगर आपको अच्छी लगी हो ये फोर साइंस की रीडिंग तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि रीडिंग आपको कैसी लगी है। अगर आपको ये रीडिंग अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दें वीडियो को। अब हम यहाँ पर बात करेंगे नेक्स्ट हमारा पाइल जो हमने सिलेक्ट किया है, यहाँ पर हम बात करेंगे Leo sign, Virgo sign, Libra sign और स्कॉर्पियो साइन की। चार साइंस हमने यहाँ पर लिए हैं और ये जो पाइल आप देख रहे हैं ये आप लोगों के लिए है। आपके फ्यूचर में, आपके भाग्य में क्या है वो भी हम जानेंगे और पास्ट की एनर्जीज़ को भी चेक करेंगे। तो चलिए यहाँ पर रीडिंग स्टार्ट करते हैं इन फोर साइंस के लिए। यहाँ पर आपके लिए जो एनर्जीज़ निकल कर आई हैं वो एनर्जीज़ काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव एनर्जीज़ हैं। यहाँ पर है six of cups, the devil, five of sword और इसके साथ साथ है फाइव ऑफ वॉन्ड्स। तो फाइव की एनर्जीज़ दो है यहाँ पर, तो ये पास्ट एनर्जीज़ हैं आपकी। तो आपने बहुत सारे धोखे खाए हैं, आपके साथ बहुत सारे लोगों ने धोखा किया है। मुझे यहाँ पर सिंह राशि और कन्या राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि, आप लोगों ने क्यों इतने धोखे खाए हैं? आपके साथ इतना बड़ा धोखा हुआ है जो आपके अपनों ने ही किया है। यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा दिख रहा है। आपके साथ इतना कुछ हुआ है, आपने फिर भी कभी भी उफ तक नहीं की। आपने बहुत कुछ सहा है, आपने अपने अपनों से धोखा खाया है। आपने अपने परिवार में कोई ऐसा व्यक्ति हो सकता है या आपका कोई बचपन का दोस्त हो सकता है या आपका कोई बहुत ही करीबी जो मुझे दिख रहा है। सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी दिखाती है कि वो आपका बहुत करीबी था। आपने इतना ज़्यादा उस पर विश्वास किया पर उसने आपको बहुत हर्ट किया। तो ये एनर्जीज़ बहुत बड़ा धोखा है आपके साथ हुआ और आप उससे लड़ते भी रहे हैं इस धोखे के कारण कि क्यों वो आपके साथ इतना बड़ा धोखा कर रहा है और आपने उसको देखा भी है धोखा करते हुए, पर वो जो है वो मानने को तैयार नहीं है और आप इस एनर्जी में हैं। आपके साथ पास्ट में बहुत बहुत कुछ हुआ है जो आपको अंदर तक तोड़ कर चला गया है। आपके लिए यहाँ पर मैं देख पा रही हूँ कि कुछ लोग तो इतना हर्ट हैं कि यहाँ पर डेविल की एनर्जीज दिख रही हैं कि उन्होंने कुछ गलत रास्ते भी चूज़ कर लिए हैं। आपने जो गलत रास्ते चुने हैं, आपको उन रास्तों पर नहीं चलना चाहिए। इस बात को मैं ज़रूर आपको एडवाइस करूँगी। देखिए, कभी-कभी ऐसा होता है कि धोखे बहुत बड़े होते हैं और हम उन एनर्जी से निकल नहीं पाते, पर आपको ये नहीं करना चाहिए। अगर आप किसी गलत दिशा की तरफ बढ़ रहे हैं, किसी गलत डायरेक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं, तो ये आपके लिए नहीं है। आपके लिए आपका फ्यूचर बहुत ब्राइट है। यहाँ पर कुछ चीज़ें टूटेंगी, कुछ चीज़ें बिगड़ेंगी, कुछ चीज़ें हो सकता है वापस भी ना मिल पाएँ, क्योंकि बहुत एनर्जीज इस तरह की आई हैं। द टावर दिखाता है कि फ्यूचर में भी कुछ छूट जाएगा, सारा कुछ वापस नहीं मिलेगा, कुछ रिश्ते टूट सकते हैं, कुछ बहुत बड़ा छूट सकता है। पर यहाँ पर आपको उस छूटे हुए को फिर से जोड़ने की, फिर से आपको इकट्ठा करने की ज़रूरत नहीं है। आपको आगे मूव ऑन करना है। आपके लिए आपके फ्यूचर की रीडिंग्स बहुत प्यारी आई हैं। अगर आपका कोई रिश्ता टूटा है, कोई रिश्ता छूटा है, उसे छोड़ दीजिए, मूव ऑन कीजिए, आगे बढ़िए। नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी दिखाती है कि आगे बढ़ने का समय है। फ्यूचर आपको ये कह रहा है कि आगे अगर आप कदम रखेंगे तो आपके लिए यूनिवर्स भी आपका साथ देगा। कोई ऐसा व्यक्ति आपके जीवन में आएगा जो आपको आपकी इस एनर्जी से बाहर निकाल कर ले जाएगा और बड़े क्विकली आने वाला है वो आपके जीवन में। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा लंबा इंतज़ार है, ऐसा नहीं है। ये एनर्जीज़ बहुत क्विक एनर्जीज़ हैं, आपके लिए वो जल्दी ही आने वाला है। हो सकता है 21 की शुरुआत में ही वो आपके जीवन में आ जाए और आपको इस दर्द से बाहर निकाल लेकर ले जाए। यहाँ पर टेन ऑफ कप्स है, नाइन ऑफ कप्स है, तो बहुत एक प्यारी एनर्जी है आपके लिए। जो आपके जीवन में व्यक्ति आएगा वो आपको बहुत प्यार देगा, बहुत ही अपनापन देगा, आपकी बहुत केयर करेगा, आपके लिए अपना सब कुछ दाव पर लगा देगा, न्यौछावर कर देगा सब कुछ। तो ऐसी एनर्जीज़ हैं। इन एनर्जीज़ को समझकर आप पुराने रिश्तों से बाहर आएँ। किसी ने भी आपके साथ कुछ भी किया है उससे मूव ऑन कीजिए, पुराने रिश्तों को भूल जाइए, क्योंकि द टावर की एनर्जी कहती है कि हो सकता है कि आपके साथ बहुत बड़ा कुछ हो सकता है जो आप साथ लेकर आए हैं, फ्यूचर में साथ लेकर जाएंगे, पर आपको इस दर्द से बाहर निकलना होगा। अगर आप इस दर्द से बाहर नहीं निकलेंगे तो फिर आपके लिए बहुत मुश्किल हो सकती है।
आपको ये दर्द बहुत तोड़ सकता है और आपके जीवन से बहुत कुछ आपको छोड़ना पड़ सकता है। तो इसलिए जितना जल्दी हो सके इससे मूव ऑन कर लीजिए, जितना जल्दी हो सके फ्यूचर में पहुँच जाइए, जितना जल्दी हो सके पीछे की बातों को भुला दीजिए, जितना हो सके आप उस रिश्ते को भुला दीजिए। और दूसरी बात, मैं पाइल नंबर टू जिन राशियों की मैं यहाँ पर जिन ज़ोडिएक साइंस की बात कर रही हूँ, द डेविल की एनर्जीज बार बार मुझे ये कह रही हैं कि पास्ट से आपने अपनी ये हैबिट लेकर नहीं फ्यूचर में आना है, आपको ये हैबिट छोड़नी है। जो भी गलत आदतें आपने पकड़ी हैं, आपने ड्रिंक की आदत पकड़ ली है, आपने कुछ भी बुरी आदत, देखिए बुरी आदतें बहुत होती हैं, तो वो अगर आपने पकड़ी हैं तो वो आपको पता है कि आपको क्या बुरी आदत है और आपको इसे फ्यूचर में लेकर नहीं आना, नहीं तो वहाँ पर भी आपको डिस्ट्रैक्शन मिल सकती है, वहाँ पर भी रिश्तों पर इसका प्रभाव हो सकता है। तो पाइल नंबर टू, आपको ये समझना ज़रूरी है कि इन चीज़ों को छोड़कर आप आगे आएँ, तभी एक अच्छा रिश्ता आप बना पाएंगे, एक अच्छे फ्यूचर की तरफ आप बढ़ पाएंगे, एक अच्छा ब्राइट फ्यूचर आपका इंतज़ार कर रहा है, तो उसमें कदम आपको ज़रूर रखना है और आपको ये ज़रूर करना है क्योंकि यूनिवर्सल गाइडेंस यही है। तो इसलिए अपनी हैबिट्स को छोड़ें और आगे मूव ऑन करें। ये थी हमारे पाइल नंबर टू की रीडिंग। फोर ज़ोडिएक साइंस हमने यहाँ पर कवर किए हैं। अगर आपको ये रीडिंग अच्छी लगी हो, अगर आप पर ये रेजोनेट हुई हो, तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि रीडिंग आपको कैसी लगी। और ऐसी ही रीडिंग्स को अगर आप और देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिले और आप हर रीडिंग को देख पाएँ। आगे बात करते हैं अब हम थर्ड पाइल की। थर्ड पाइल में है फोर ज़ोडिएक साइंस। कौन-कौन से ज़ोडिएक साइंस हैं चलिए जानते हैं। फर्स्ट साइन यहाँ पर जो हमारा थर्ड पाइल का फर्स्ट साइन है वो है सैजिटेरियस यानी कि धनु राशि, कैप्रिकॉन साइन यानी कि मकर राशि, एक्वेरियस साइन यानी कि कुंभ राशि, पाइसिस साइन यानी कि मीन राशि। तो चार साइंस यहाँ पर हैं। आपके लिए क्या है आपका भाग्य, क्या है आपका फ्यूचर, पास्ट में क्या एनर्जीज थी, क्या आपने सहा, क्या आपने सुना, क्या आपने देखा और क्या आप अपने भाग्य में पाएंगे, चलिए जानते हैं। पास्ट की एनर्जीज पहले चेक करते हैं। यहाँ पर है king of pentacles, the hermit, two of cups और नाइट ऑफ पेंटिकल्स। बहुत ही प्यारी एनर्जीज हैं पास्ट की। तो आपका पास्ट बहुत अच्छा चल रहा था, आपने बहुत कुछ अच्छा यहाँ पर देखा है। आपके लिए टू ऑफ कप्स दिखाता है कि आप अपने Soulmate से मिल पाए हैं। आपके लिए ये एनर्जीज बहुत ही प्यारी हैं, काफ़ी स्टेबल आपके लिए रिश्ता रहा है, आपने इस रिश्ते को बहुत ही प्यार से पाया है। कुछ लोगों के लिए यहाँ पर देख सकती हूँ कि शादी हुई है, कुछ लोगों के लिए कोई रिश्ता आपका जुड़ा है जो बहुत ही अच्छा रिश्ता रहा है और पास्ट में ये एनर्जीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी एनर्जीज़ हैं। तो यहाँ पर आपका फ्यूचर भी देखते हैं कि भाग्य में क्या है। भाग्य में जो है वो थोड़ा सा क्रिटिकल है, यहाँ पर थोड़ा सा समझ कर इस बात को आप आगे बढ़ेंगे। देखिए सिक्स ऑफ स्वॉर्ड की जो एनर्जी है वो दिखाती है कि कुछ ना कुछ ऐसा जो आप छोड़कर आगे बढ़ेंगे। आपको कुछ चीज़ें छोड़नी होंगी, सेक्रीफाइस करनी होंगी। हो सकता है कि वो आपके बहुत अच्छे के लिए हों। आपको इस बात को भी ज़रूर ध्यान में रखना है कि ज़रूरी नहीं है कि आपको वो चीज़ें छोड़नी पड़ें तो आपको दर्द हो। कभी-कभी दर्द अच्छे के लिए होता है, कभी-कभी वो दर्द हमें बहुत कुछ देकर जाता है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम इतने अच्छे फ्यूचर की तरफ बढ़ते हैं कि हम बहुत सारी चीज़ों को इकट्ठा करके साथ ले जाते हैं। तो ये वही चीज़ मुझे दिख रही है, सिक्स ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी ऐसी ही है कि आप जो चीज़ें लेकर आगे बढ़ेंगे आपको पीछे कुछ छोड़ना भी पड़ेगा। छोटी-मोटी चीज़ें भी हो सकती हैं, कुछ यादें हो सकती हैं जो बहुत मीठी थी, कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जो आपके इमोशंस थे। तो ये चीज़ें आप छोड़ेंगे और आप आगे बढ़ेंगे, आगे मूव ऑन करेंगे, तो ये रिश्ता आपको बहुत कुछ देकर जाएगा। इसके साथ साथ एक और मैं बात देख पा रही हूँ यहाँ पर, यहाँ पर कुछ कोई हो सकता है कि आपकी जो जिससे आपकी शादी हुई है या जिसके साथ आपका रिश्ता जुड़ा है वो थोड़ी सी ब्लंट हो। आपके साथ उनको अभी तक इस एनर्जी का पता नहीं था, पर अब जैसे ही आपको ये पता लगेगा कि वो थोड़ी ब्लंट हैं तो आपको कभी-कभी इस रिश्ते में कुछ ऐसी चीज़ें भी दिखाई देंगी जो थोड़ी डिफ़िकल्ट है निभाना। पर ऐसा नहीं है कि ये रिश्ता निभेगा नहीं, ये रिश्ता ज़रूर फ्यूचर में निभेगा और आप इस रिश्ते में आगे भी बढ़ेंगे। तो कभी-कभी ये चीज़ें थोड़ी बहुत जो होती हैं हमें इनको बर्दाश्त भी करना पड़ता है। अगर मैं करियर की यहाँ पर रीडिंग की बात करूँ तो भविष्य में आपका करियर बहुत अच्छा रहेगा। करियर में आपको किसी बात के लिए चिंता की ज़रूरत नहीं है, आप काफ़ी अच्छे करियर की तरफ जाएंगे। हो सकता है कोई नया रीस्टार्ट आपके लिए हो, आप कुछ नया स्टार्ट करें, कुछ भी नया, कुछ भी आपने सोचा था, प्लान किया हुआ था तो उसे भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पर पेज ऑफ कप्स की एनर्जी दिखाती है कि आपके जीवन में जो आपके साथ है, जो आपके लिए, देखिए टू ऑफ कप्स की एनर्जी दिखा रही थी कि Soulmate कनेक्शन है यहाँ पर, तो वो आपके लिए वैसा ही रहने वाला है। बहुत प्यारी एनर्जीज रहेंगी आपके लिए। फ्यूचर भी आपका ब्राइट है रिश्तों को लेकर, तो कोई ख़ास यहाँ पर मुझे प्रॉब्लम दिखाई नहीं दे रही है। तो बस थोड़ी-थोड़ी बातों को आपको बर्दाश्त करना है। स्वॉर्ड्स के जो दो कार्ड्स हैं यही बताते हैं कि कुछ चीज़ें हमें कभी-कभी अपनों की ही बर्दाश्त करनी पड़ती हैं, तो यहाँ पर वो ज़रूर करनी पड़ेंगी आपको। काम में भी करनी पड़ सकती हैं, घर पर भी करनी पड़ सकती हैं। तो उन चीज़ों को अगर आप बर्दाश्त कर लेते हैं तो बाकी सब आपके लिए अच्छा है। फ्यूचर बहुत ब्राइट है, सब कुछ अच्छा है। छोटी-छोटी डिफ़िकल्टीज़ को हमें पार करके बड़े-बड़े समंदर लांघने होते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं सिक्स ऑफ स्वॉर्ड हमें यही दिखाता है। तो ये एनर्जीज़ जो आपके लिए निकल कर आई हैं, सेजिटेरियस साइन से लेकर पाइसेस साइन तक काफ़ी अच्छी एनर्जीज़ हैं, करियर के लिए भी, लव लाइफ के लिए भी।
आपका करियर आगे जाकर आपको कुछ ना कुछ सक्सेस ज़रूर देगा। आपके करियर में कुछ नया लिखा है, बहुत पैशनेट हैं आप अपने करियर के लिए, काफ़ी कुछ करना चाहते हैं, काफ़ी सारे प्लान्स भी आपने किए होंगे और काफ़ी सारा पैसा भी जोड़ा होगा। तो यहाँ पर जो पास्ट में आपने किंग ऑफ कॉइन्स हैं या नाइट ऑफ कॉइन्स है, तो ये दिखाता है कि आपके पास इतना पैसा होगा कि आपने अपनी इन्वेस्टमेंट्स को पहले ही फिक्स कर लिया है कि फ्यूचर में आपने क्या इन्वेस्ट करना है, कहाँ इन्वेस्ट करना है, कहाँ पैसे लगाने हैं, कैसे करना है। तो ये प्लान्स आपके दिमाग में चल रहे होंगे, तो इसको भी आपने ध्यान से करना है क्योंकि यहाँ पर कुछ स्वॉर्ड्स हैं। स्वॉर्ड्स दिखाती हैं आपकी स्ट्रगल्स को, आपके ऑब्स्टेकल्स को, आपकी परेशानियों को। तो कुछ परेशानियाँ भी साथ-साथ रहेंगी, ऐसा नहीं है कि बहुत स्मूथली हो जाएगा, ऐसा तो नहीं होता। जीवन में कुछ ना कुछ तो हमारे साथ चलता रहता है। ये जीवन है, संघर्ष वाला जीवन हमेशा ही रहता है, कुछ ना कुछ हमें ज़रूर ऑब्स्टेकल्स फेस करनी पड़ती हैं, हमेशा हर चीज़ स्मूथ नहीं होती। तो यहाँ छोटी-मोटी प्रॉब्लम साथ-साथ चलेंगी और फिर आपके लिए जो आपने स्टार्ट करना है वो ज़रूर स्टार्ट हो जाएगा। आपके लिए आपके फ्यूचर में बहुत कुछ ऐसा है जो आपको रिवील करना है, जो आपको निकालना है। देखिए यहाँ पर पेज ऑफ कप्स की एनर्जी दिखाती है कि कुछ ना कुछ ऐसा सीक्रेट है जो आपके सामने आएगा और वो सीक्रेट बहुत प्यारा सीक्रेट होगा और अभी तक वो आपके सामने नहीं आया, हो सकता है अब आगे आपके सामने आ जाए तो उसका भी आपको इंतज़ार हो सकता है और ये इंतज़ार जल्दी ही आपके सामने आ जाएगा और जो सीक्रेट्स अभी छुपे हुए थे वो बाहर आएंगे। ये आपके लिए एक नॉलेज के रूप में हो सकते हैं, किसी भी रूप में हो सकते हैं, रिश्ते के रूप में हो सकते हैं और, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए जो कप्स की एनर्जीज़ हैं वो बहुत केयरिंग एनर्जीज़ हैं। तो कुछ ना कुछ रिश्ता, कुछ ना कुछ ऐसा चीज़ जिसको आप स्टार्ट करना चाह रहे थे, फ्यूचर में उसको आप स्टार्ट कर पाएंगे। क्वीन ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी यहाँ पर दिखाती है कि आपको बस अपने बिहेवियर पर कंट्रोल रखना है, आपको बस अपने बिहेवियर पर इस तरह से कंट्रोल रखना है कि किसी से, चाहे आप जॉब में हैं, चाहे आप बिजनेस कर रहे हैं, तो किसी से ऐसी बात ना करें जिससे आपकी बातें दूसरों को हर्ट हों। तो ये भी एक पॉइंट है जिसको आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि जब हम फ्यूचर में कुछ अच्छा करने के लिए जाते हैं, कुछ नया स्टार्ट करना होता है, तो हमें बहुत सारी चीज़ों को समझना पड़ता है। आप एक बहुत दूरी की तरफ, जैसे ट्रैवलिंग दिख रही है तो कुछ दूर भी जा सकते हैं, कुछ लोगों के लिए ट्रांसफ़र हो सकती है, वहाँ पर आप दोबारा से नौकरी कर सकते हैं। तो ये भी फ्यूचर आपका दिखा रहा है। ट्रैवलिंग हो सकती है, बहुत दूर की यात्रा हो सकती है कुछ लोगों के लिए। तो यहाँ पर जो ट्रैवलिंग दिख रही है सिक्स ऑफ स्वॉर्ड से, ये दिखाती है कि कुछ चीज़ों को सेक्रीफाइस अगर कर लेंगे तो जो नया स्टार्ट होगा वो आपके लिए बहुत अच्छा स्टार्ट होगा। तो सेक्रीफाइस साथ में है फ्यूचर में। पाइल नंबर थ्री, आपको ये समझना है कि आपको ऐसा नहीं है कि हर चीज़ आराम से पकी पकाई मिलेगी, एफर्ट्स भी करने पड़ेंगे और मेहनत भी करनी पड़ेगी, अपने सेल्फ को कंट्रोल भी करना पड़ेगा, अपने एग्रेशन को भी कंट्रोल करना पड़ेगा, आपको अपनी एनर्जी पर ध्यान देकर, फोकस होकर, कंसंट्रेशन के साथ आगे बढ़ेंगे, तभी आप अपने फ्यूचर में पा सकते हैं वो जो आप पाना चाहते हैं। तो ये जो रीडिंग है ये बहुत ही अच्छी रीडिंग रही है, क्योंकि मेहनत से किया गया कोई भी काम कभी खाली नहीं जाता। तो आपको मेहनत ज़रूर करनी है। पास्ट जैसा भी अच्छा रहा हो, फ्यूचर में मेहनत जितनी करेंगे उतना ही आप अप्रिशिएट किए जाएंगे, उतना ही आप सफलता की ओर बढ़ते चले जाएंगे। मैं इस बात को ज़रूर मानती हूँ कि कभी भी आपकी रीडिंग कैसी भी हो, अगर आप मेहनत करते हैं तो फल खाली नहीं जाता है। आपको कभी ना कभी उसका रिवॉर्ड ज़रूर मिलेगा, आज नहीं कल नहीं कभी तो मिलेगा। तो ये ज़रूर है कि जब आप मेहनत करते हो तो उसके फल की इच्छा भी आप कर पाते हो। तो ये थी हमारे पाइल नंबर थ्री की रीडिंग। अगर आप पर ये रेजोनेट हुई हो, अगर आपको अच्छी लगी हो रीडिंग, तो कमेंट ज़रूर करें। आपके कमेंट्स मैं हमेशा पढ़ती हूँ, अच्छे भी बहुत लगते हैं, पर जवाब नहीं दे पाती हूँ समय की कमी के कारण। अगर आपको ये रीडिंग अच्छी लग रही है तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करते रहें। थैंक यू सो मच इस रीडिंग को देखने के लिए। आप लोग हमेशा इसी तरह से हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। Stay blessed and always stay positive. Thank you.